के टाइप पढ़ने, कितने टाइप के कंटेनर्स होते हैं। तो इसमें लिखा हुआ देखो, कंटेनर कितने डिफरेंट टाइप के होते हैं, ठीक है। उनके क्लासीफाई उनको किया गया, जैसे अ, अभी हमने बताया था कि एयर टाइट होना चाहिए, वेल क्या नाम है उससे डस्ट पार्टिकल से और सारी चीज़ों से बचाना चाहिए। तो उसी के अकॉर्डिंग उनके कंटेनर भी बनते हैं कि आपको मेडिसिन से किस किस चीज़ों से बचाना, तो उसी के अकॉर्डिंग वो कंटेनर को डिज़ाइन किया जाता है। तो पहला कंटेनर का जो टाइप है क्लासिफिकेशन में वेल क्लोज कंटेनर, दूसरा टाइटली क्लोज, तीसरा एयर टाइट कंटेनर है या हर्मेटिकली सील्ड कंटेनर, या चौथा इसमें लाइट रेजिस्टेंट कंटेनर, पांचवा है टेम्परेचर इविडेंट या टेम्परेचर प्रूफ कंटेनर जिसमें टेम्परेचर का कोई फर्क ना पड़े, छठा है सिंगल डोज कंटेनर, ठीक है, सातवां है मल्टीपल डोज कंटेनर, आठवां है एरोसोल कंटेनर। तो ये आठ टाइप के कंटेनर हैं जो कि मेडिसिन बनाने में यूज में लाए जाते हैं। पहला अगर देखें वेल क्लोज कंटेनर का मतलब क्या होता है कि अच्छे से बंद होने वाला कंटेनर हो, ट्रांसपोर्टेशन के दौरान वो क्या ना हो, ब्रेकेज ना हो, कहीं से वो आपका जो मेडिसिन आपने भरा वो लॉस ना हो जाए। तो ऐसी कंडीशन से बचाने के लिए आपका अच्छे, अ, क्लोज कंटेनर होना चाहिए। दूसरा क्या है tightly close, it protect the drug from container due to solid liquid and also prevent loss of due evaporation. पता चले आपने उसको भर-, भरा, ढक्कन लगा रहा है, लेकिन ड्रग क्या हुई, इवेपोरेट हो गई। इवेपोरेट का मतलब होता है वो गैसियस फॉर्म में उसको, उस ड्रग्स के मॉलिक्यूल को निकल जाना। तो ऐसे कंडीशन से भी बचाए कंटेनर, ऐसा वही होना चाहिए आपकी कि इस कंडीशन को बचा सकता है। तीसरा है एयर टाइट कंटेनर, उसमें एयर भी ना जाए, इससे बचाना है आपको कंटेनर को, मेडिसिन को। It prevent the entry of air inside the container during handling. जब उठा धर रहे हो, उसको ले जा रहे हो, हैंडलिंग कर रहे हो, उस दौरान इसको कंटेनर को क्या होना चाहिए, प्रिवेंट करना चाहिए एयर की एंट्री से, ठीक है। During handling, distribution, storage etcetera, for example require for the injectable, ठीक है। तो ऐसी कंडीशन से बचने के लिए क्या है कि आपके कंटेनर को एयर टाइट होना ज़रूरी होता है कि आप जब भी स्टोर कर रहे हो, दुकान में रख रहे हो या कहीं पटक रहे हो, उसको हैंडल कर रहे हैं, ठीक है। तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं कि कार्टन के अंदर पैक होके आती हैं मेडिसिन, तो उस टाइम पे बहुत जगह उसको रखा जाता है, कई मरतबा, अ, जो लेबर होते हैं उठा के कई मरतबा उसको फेंक भी देते हैं दूर से। तो इस सिचुएशन से बचाने के लिए एयर टाइट भी होना चाहिए। चौथा है लाइट रेजिस्टेंट कंटेनर। कुछ मेडिसिन ऐसी होती हैं जो स्पेसिफिक होती हैं जिनमें लाइट के कांटेक्ट में आने में वो क्या होती है, डिग्रेड होने लगती हैं या वेस्ट हो जाती हैं। तो इससे बचाने के लिए भी मेडिस-, आपके जो कंटेनर का कलर है कई मरतबा प्रोटेक्ट कर दिया जाता है, ब्लैकिश कर दिया जाएगा हल्का, या, अ, डार्क आयरन कलर का कर दिया जाता है। तो ऐसा भी होना चाहिए light resistant. It protect the product from the harmful effect of light, usually amber colour, जिसको हम लोग कहते हैं ना डार्क है, ब्लैक कलर होता है, या तो ये ब्लैक नहीं होता, इसको कहा जाता है एक्चुअली में एम्बर कलर, एम्बर कलर कहा जाता है, ठीक है। Glass is use, it is a useful for photo sensitive drug. ऐसी ड्रग्स जो लाइट के कॉन्टेक्ट में आने में या सूरज की रोशनी के कॉन्टेक्ट में आने में क्या हो सकती हैं, डिग्रेड हो सकती हैं, उनका नेचर चेंज हो सकता है, वो टॉक्सिक हो सकती हैं, ठीक है, या वेस्ट हो सकती हैं, बिल्कुल कह दो कि वो कोई थेरेपेटिक एक्शन नहीं देंगे। तो ऐसी मेडिसिन को लाइट रेजिस्टेंट कंटेनर में फिलअप किया जाता है। पांचवा टेम्परे-, टेम्पर एविडेंस या टेम्परेचर प्रूफ कंटेनर। ऐसा कंटेनर मतलब जिसमें टेम्परेचर का भी कई मरतबा फ़र्क ना पड़े। क्या लिखा हुआ सा, it is a fitted with the device of mechanism that prove where container has been open. जब ये खुले तो वहाँ पर टेम्परेचर का कोई इफेक्ट ना पड़े। पता चला आपने ढक्कन खोला, उसमें बाहर से एयर गई और टेम्परेचर वहाँ का कोल्ड है तो मेडिसिन क्या हो गई आपकी, जम गई, तो ऐसा भी नहीं होना चाहिए। या उसमें आपकी लिक्विड फॉर्म में है वो इवोपरेट होने लगी, तो टेम्परेचर के फ़र्क की वजह से ऐसी कंडीशंस नहीं होना चाहिए। आपके कंटेनर को, वो मेडिसिन को जब भी कंटेनर के अंदर तक है वो ढक्कन खुले तब भी उसमें कोई इफेक्ट ना डाल पाए टेम्परेचर, ठीक है, तो ऐसा कंटेनर भी होना चाहिए। छठा इसमें है सिंगल डोज कंटेनर। कुछ कंटेनर ऐसे आते हैं जैसे इंजेक्शन के फॉर्म में, कई मरतबा इंजेक्शन ऐसे आते हैं कि सिंगल दो एम एल के आते हैं, तीन एम एल के आते हैं कि एक बार लगाओ और उसके बाद वो वेस्ट है, उसको फेंक दिया जाता है, ठीक है ना। तो it contain only single dose of drug, it is usually use for the injectable ampoules जिसको कहा जाता है। एम्पुल्स क्या होते हैं, सिंगल डोज कंटेनर होते हैं, इसमें मेडिसिन भरी रहती है, एक बार लिया और उसके बाद इंजेक्ट कर दिया पेशेंट को, ठीक। फिर उसके बाद कई मरतबा इंजेक्शन ऐसे भी आते हैं जिसमें मल्टीपल होते हैं, बड़ी शीशी बॉटल्स जिसको वायल कहा जाता है, ठीक है। तो वायल बॉटल से थोड़ा छोटा होता है जिसमें ten M L, twenty M L, thirty M L तक, ठीक है, क्वांटिटी होती है इंजेक्शंस की। और उसमें कई मरतबा इंजेक्ट करके निडल के ज़रिए से उसमें मेडिसिन को सिरिंज के ज़रिए से भरा जाता है, उसके बाद पेशेंट को दिया जाता है। ऐसे कंटेनर को जिसमें बार बार हम लोग भर सकते हैं और उसमें रबड़ का क्लोज़र लगा होता है, ठीक है ना, और वो सील फिटेड होता है एल्युमिनियम से और उसमें रबर क्लोज़र लगा होता है, ठीक है ना। तो ऐसे कंटेनर को कहा जाता है क्या, क्या कहा जाता है, मल्टीपल, मल्टीपल डोज कंटेनर, ठीक है। और बाकी अपना तुम वो भी समझ सकते हो कि जैसे सिरप्स होती हैं तो उसमें भी मल्टीपल डोज समझ सकते हो उसको भी, क्योंकि उसमें एक एम एल तो होती नहीं है, वो तो कई मरतबा पेशेंट्स के लिए होती है, बच्चों के लिए आती है, सस्पेंशंस आते हैं, तो उसमें कई मरतबा ऐसे यूज़ होते हैं, ठीक है ना, तो उसको मल्टीपल डोज कंटेनर कहा जाता है। फिर इसमें है आठवां aerosol container. It is a use to hold aerosol product. अब एरोसॉल प्रोडक्ट का मतलब क्या हुआ, वो प्रोडक्ट तो ऑलरेडी गैसियस फॉर्म में भरे ही जाते हैं उसमें, ठीक है, कई मरतबा वो टेम्परेचर ठंडे करके उसमें भरा जाता है, ठीक है, जहाँ पर माइनस फोर्टी डिग्री टेम्परेचर उसको मेंटेन करके फिर उसको फिलअप किया जाता है, क्योंकि उसका नेचर वहाँ पर चेंज कर दिया जाता है। फिर वो कई मरतबा लिक्विड में कन्वर्ट करके भरा जाता है, कई मरतबा अगर गैसियस में भरा जाता है तो उसमें प्रेशर लगा के भरना पड़ता है गैस के फॉर्म में, ठीक है ना। जैसे सिलेंडर में कभी देखा होगा, छोटे सिलेंडर में फिलअप करते हैं तो कितना प्रेशर लगता है वहाँ पर, तो सेम इसी तरीके से अगर एरोसॉल्स को जब छोटे छोटे एरोसॉल्स के एल्युमिनियम के कंटेनर्स होते हैं, देखा होगा जब उसमें शादी ब्याह में लोग फुसफुस करते हैं तो वो निकलता है, उसमें झाग जैसे वो निकलता है, परफ्यूम जैसा निकलता है। तो जो परफ्यूम वाले भी होते हैं ये सब भी एक तरीके से एरोसॉल कंटेनर्स ही होते हैं, ठीक है ना। तो उसमें अगर उस फॉर्म में, गैसियस फॉर्म में अगर उसको फिलअप करना है कंटेनर के अंदर, तो वो वहाँ पर उसमें बहुत ज़्यादा उसमें पीएसआई का पावर देना पड़ता है। पीएसआई को इसलिए क्योंकि यहाँ पर प्रेशर को नापने के लिए पीएसआई यूनिट्स होती है, ठीक है। तो ये चीज़ है उसमें, ठीक। तो समझ गए होगे कि क्लासिफिकेशन ऑफ कंटेनर में जितने टाइप के कंटेनर मैंने बताया तो इसके बारे में समझ गए होगे, ठीक है।
अब हम लोग देखेंगे इसमें मेरिट डिमेरिट ऑफ ग्लास में। <clears throat> मोस्टली होता क्या है कि पैकेजिंग के लिए सबसे ज़्यादा ग्लास और कंटेनर के तौर पे ग्लास यूज़ होता है या फिर क्या नाम है आपका प्लास्टिक यूज़ होता है। बाकी जो दूसरे फॉर्म है वो सब क्लोज़र के तौर पे या उसके बाहर वाले कवर के तौर पे या उसका पैकेज के बनाने के लिए वो मटेरियल यूज़ में लाया जाता है। तो इसमें सबसे ज़्यादा ग्लास इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ग्लास में कई मरतबा क्या होता है कि इंजेक्शंस वाले जो मेडिसिन होती हैं मोस्टली क्या किया जाता है फिलिप उनको वो टाइप वन बोरोसिलिकेट जिसको कहा जाता है उस कैटेगरी में फिलअप किया जाता है। तो एक अच्छे ग्लास में क्या क्या क्वालिटी होनी चाहिए उसके बारे में जानेंगे। लिखा है वही चीज़ कि give the merit and demerit of glass, why is glass use as a packaging material. एक ठीक है, दूसरी चीज़ ग्लास को क्यों पैकेजिंग मटेरियल के तौर पे यूज़ करते हैं उसके रीज़न इसमें समझ में आ जाएंगे। लिखा है एक अच्छे ग्लास में क्या होना चाहिए, पहले मेरिट्स देखते हैं। इसमें लिखा हुआ है इट इज़ अ ट्रांसपेरेंट, पहला कैसा होना चाहिए, ट्रांसपेरेंट होना चाहिए। दूसरा क्या है, it is available in various shape and size, इसको अवेलेबल होना चाहिए अलग अलग बहुत सारी सेज और शेप और साइज में, ठीक है, छोटा बड़ा हर टाइप का जैसा चाहिए उसमें। तीसरा, not affected by temperature and pressure during sterilization. जब हम स्टेराइल कर रहे हों, स्टेराइल का मतलब क्या होता है, फ्री फ्रॉम माइक्रो ऑर्गेनिज्म, ठीक है ना, ऑल लिविंग थिंग्स, ठीक है ना, all living things, non living things, और साथ में डस्ट और मॉइस्चर, किसी मतलब कोई भी ऐसा पार्टिकल जो फॉरेन पार्टिकल्स होता है उससे हम लोग रिमूव कर रहे हैं। तो हम लोग स्टरलाइजेशन कर रहे हैं, अगर स्टरलाइजेशन आगे कहीं टॉपिक्स होगा तो उसके बारे में पढ़ाएंगे, उसके बारे में वीडियो बनाएंगे, ठीक है। तो अभी हम लोग देखते हैं कि स्टरलाइजेशन का कोई भी उस पर फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए, या हम उसमें टेम्परेचर के ज़रिए से स्टराइल कर रहे हो तो कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। It is a neutral, neutral होना चाहिए, जो ऑलरेडी बता चुके हैं कि न्यूट्रल के मायने क्या होता है, उसका कोई थेरेपेटिक या कोई भी नेचर ऐसा नहीं होना चाहिए जो कि मेडिसिन के साथ अफेक्ट करे उसकी टेंडेंसी को। पांचवा, इट इज़ इकोनॉमिकल, महंगा नहीं होना चाहिए, सस्ता होना चाहिए, ठीक है ना। छठा, light sensitive drug can be store in amber class drug, ठीक है ना, लाइट जो सेंसिटिव ड्रग्स होती है उनको अंबर क्लास ड्रग्स में भी स्टोर किया जा सकता है। इट इज़ अ इम्परमिएबल, कैसा होता है, इम्परमिएबल होता है, मतलब इसमें क्या होता है, परमिएबिलिटी का मतलब होता है कि इधर से उधर क्रॉस करने की टेंडेंसी नहीं होती है। It is has it has good protection power, इस पे क्या होता है, प्रोटेक्शन पावर ज़्यादा रखता है। It does not deteriorate with age, ये जैसे जैसे कहते हैं कि ज़्यादा दिन प्रोडक्ट को रखने के बाद ये क्या नहीं होता, ख़राब नहीं होती, ठीक है ना, ज़्यादा दिन रखने के बाद ग्लास आपका ख़राब नहीं होता। डीमेरिट्स क्या होती हैं, ईजिली ब्रेकेबल, अगर गिर गया फिर मजबूत तो होता है लेकिन अगर गिर गया तो फिर टूट ही जाएगा। दूसरा, सम ग्लास रिलीज अल्कली, कुछ ग्लास ऐसे होते हैं जो अल्कली को रिलीज करते हैं। तीसरा है bulk package should be label as glass handle with care. जब बड़े पैकेज में हम लोग उसको ग्लास की बॉटल्स को रखते हैं तो बाहर लिखा रहता है कि हैंडल विथ केयर, ठीक है ना? क्यों? क्योंकि उसमें लिखा रहता है glass bottles handle with care, इसको बहुत सावधानी पूर्वक उठाएं, अपना ध्यान से रखें। चांस ऑफ फ्लेक फॉर्मेशन, क्या हो सकता है? एक फ्लेक फॉर्मेशन बना सकता है। फ्लेक का मायने क्या होता है कि आपके मटेरियल के साथ कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गड़बड़ी करने के चांसेस भी हो सकते हैं, मे बी, ठीक है। तो ये उसकी मेरिट और डीमेरिट थी। अब इससे समझ में आ गया होगा क्यों उसको यूज़ करते हैं फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में पैकेजिंग के लिए। आगे देखते हैं, discuss plastic material for packaging. Packaging material को क्यों यूज़ में लाया जाता है, क्या इसकी क्वालिटी होती है, क्या इसकी क्वालिटी नहीं होती है, उनके बारे में देखते हैं मेरिट डीमेरिट्स। कह रहा है they are light in weight, can be handle easily. Plastic को बहुत ईजिली हम लोग, हल्का होता है, ईजिली हैंडल कर सकते हैं। Available in various shape size, बहुत सारे शेप साइज में अवेलेबल होता है। दे आर अनब्रेकेबल. अब ग्लास के साथ में चांसेस क्या था कि वो ब्रेकेबल हो रहा था, अगर गिर रहा है तो टूट जा रहा था। प्लास्टिक अगर एक दो मरतबा चार मरतबा गिरा गया भी तो जल्दी से ईजिली टूटता नहीं ना, क्यों? प्लास्टिक नेचर की वजह से उसके, ठीक है। They can be transport easily, उसको ट्रांसपोर्ट करने में भी दिक्कत नहीं होती, ठीक है। रेजिस्टेंस टू इनऑर्गेनिक केमिकल्स, जो इनऑर्गेनिक केमिकल्स होते हैं उनके खिलाफ रेजिस्टेंस होता है। Bad conduct of heat, heat का बैड कंडक्टर होता है, जल्दी से इसमें हीट पहुंचती नहीं है। गुड प्रोटेक्शन पावर, इसकी प्रोटेक्शन पावर ज़्यादा होती है, ठीक है ना। They have sufficient mechanical strength, एक सफिशिएंट मैकेनिकल स्ट्रेंथ भी रखते हैं। अब डीमेरिट क्या होती है, क्यों इनको थोड़ा सा अवॉइड किया जाता है? They may absorb the product, ये प्रोडक्ट का क्या कर सकते हैं, अपने अंदर एब्जॉर्ब कर सकते हैं। लीचिंग प्रॉब्लम, लीचिंग प्रॉब्लम वही हमने जो बताया था, अपने साथ ड्रग मटेरियल उसमें भरा रहा, पता चला प्लास्टिक के मटेरियल जिससे बना हुआ वो उसमें ड्रग के साथ बाइंड अप करके उसने अपने अंदर एब्जॉर्ब करा लिया, पता चला पेशेंट ने उसको लिया तो वो क्या हुआ, उसके लिए टॉक्सिक इफेक्ट प्रोड्यूस करेगा। Discolouration of the product, product का, का डिस्कलरेशन भी कर सकता है। मैंने बताया था जिस कलर का अगर प्लास्टिक है तो उसका कलर भी चेंज कर सकता है, डिस्कलरेशन इसको कहा जाता है। Some plastic are permeable to glass, moisture etcetera. कुछ प्लास्टिक भी परमिएबल होते हैं, कुछ प्लास्टिक क्या होते हैं, परमिएबल होते हैं, जबकि ग्लास के, के सेक्शन में क्या था कि वो परमिएबल नहीं होता, मतलब इधर से उधर ट्रांसपेरेंट होने के साथ साथ परमिएबिलिटी नहीं होती, इधर से उधर मूव नहीं कर सकता प्रोडक्ट आपका, ठीक है ना, तो वो चीज़ नहीं होती उसमें। तो इसमें कह रहा है कुछ प्लास्टिक होता है, सबके केस में ऐसा नहीं है। तो ये समझ में आ गया होगा प्लास्टिक क्यों।